हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी, राम राम जी सबके लिए। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ फ्रेंड्स। और मैं आशा करती हूँ कि आप भी सब ठीक होंगे। और मेरी माता रानी से यही दुआ है कि मेरी यूट्यूब फैमिली जहाँ भी रहे वो खुश रहें और मस्त रहें, क्योंकि आज की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में खुश रहना और मस्त रहना ही अपने आप के लिए सबसे बेस्ट दवाई है, बेस्ट एनर्जी है। क्योंकि हम इतनी भागदौड़ की ज़िंदगी में अपने लिए टाइम कभी निकालते ही नहीं और हमारे पास ना अपने लिए कभी टाइम ही नहीं होता। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी से निकल करके कभी अपने बारे में भी सोचा करिए और खुद के लिए भी टाइम निकाला करिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे वीडियो को बढ़ाते हैं और वीडियो करते हैं शुरू। बस वीडियो शुरू करने से पहले मेरी सबसे ये यही रिक्वेस्ट है कि जो भी चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिए लाइक और एक प्यारा सा कमेंट्स। और मैंने क्या बनाया है फ्रेंड्स आज वो दिखाती हूँ आपको वीडियो में, तो बने रहिएगा फ्रेंड्स वीडियो में और वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट्स तो ज़रूर कर दीजिएगा। आप सब लोग मेरी वीडियो को वॉच करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही ज़्यादा, और आप लोग ही मुझे आगे बढ़ने का हौसला देते हैं, मुझे ये भी अच्छा लगता है। और कई बहनें मेरी ये कहती है कि आप लाइट की तरफ करके वीडियो बनाया करें, तो प्लीज़ प्लीज़ बहनों, आजकल बारिश हो रही है, मैं कहीं बाहर नहीं जा पा रही हूँ। वैसे तो मैं बाहर से ही वीडियो शूट करती हूँ, मुझे पता है कि अंदर कमरे में अंधेरा होता है, पर क्या करूँ, मेरा सारा टाइम तो घर के अंदर और बाहर के कामों में ही बीत जाता है, तो इसलिए आजकल तो मैं घर पे हूँ। तो प्लीज़ अगर वीडियो में कोई कमी रह गई हो तो प्लीज़ माफ़ करना, पर जैसे ही बारिश बंद हो जाएगी तो मैं बाहर से वीडियो ज़रूर बना करके लाऊंगी। और मैं ज़्यादातर अपनी वीडियो बनाती भी किचन में ही हूँ, क्योंकि आपको पता है फ्रेंड्स, एक हाउसवाइफ कहाँ रह, रहेगी ज़्यादा, उसका सारा दिन किचन में ही बीत जाता होगा, तो मेरा भी इसी तरह से किचन में ही बीत जाता है। तो क्षमा करना फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो में कोई कमी नज़र आती हो तो प्लीज़ मैं बताती हूँ अपना आगे का, तो वीडियो में बने रहना।
देखिए फ्रेंड्स, ये लगे हैं इसमें, ये जो ये छोट एक तो देखिए मैं इनको ना जैसे जैसे निकाल रही थी तो इनसे दूध निकलता है और ये इस तरह से चिपक जाता है हाथों में और इससे ना खारिश होने लगती है हाथ में। पर जब हम तेल लगाते हैं हाथों में सरसों का तो खारिश नहीं होती है। पर फ्रेंड्स मैं तो यहाँ पे लकड़ी लेने आई थी और खेत में तो मुझे यहाँ पे दिख गए, तो मैंने सोचा कि इसकी सब्ज़ी बनाएं आज और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। तो देखिए इसमें बहुत सारे लगे हैं, बस मैं इनको निकाल लेती हूँ फटाफट से।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये कर ली है हमने अंजीर इकट्ठी, जिसको हमने बताया था हमारी भाषा में दागले बोलते हैं। और फ्रेंड्स, ये जो नेचुरल प्राकृतिक सब्जियाँ होती है ना, हमें इनका उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स ये ना इसमें किसी ने रासायनिक खाद नहीं डाली है। बस एक बात है कि इससे ना जो दूध निकलता है उससे मेरे हाथ ख़राब हो गए हैं, तो इग्नोर करना, ये तो मैं घर पे जाके धो लूँगी सब्जी भी और हाथ भी। तो मेरे पास और कुछ भी सामान नहीं था, मैं तो यहाँ पे आई थी खेत में अपने सब ये लकड़ी इकट्ठी करने, और मैंने देखा कि यहाँ पे पेड़ में लगी है अंजीर और ये सब्जी के लायक हो चुकी है, तो बस मैंने तोड़ ली और फटाफट से मैंने धातु के ऊपर ही रख ली। तो इनको मैं घर जाके बताऊंगी सब्जी कैसे बनाते हैं फ्रेंड्स। ये होती है प्राकृतिक सब्जियां। देखिए फ्रेंड्स, ये खेत में लगा है पेड़ और इसको ना तो किसी ने खाद दी है ना किसी ने पानी दिया है, इसको वर्षा का जल मिलता रहा और ये खुद ब खुद ही बड़ा हो गया है। और खाद तो इसको हमने डाल ली है जैविक, पर वो भी हमने सिर्फ खेत में डाली है। तो जो खेत में डाली थी खाद वही इसकी जड़ों तक पहुंची है, जैविक खाद। और हमें ऐसी सब्जियों का उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए, ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होती है फ्रेंड्स। और इसका यूज़ करने से, सब्जी का यूज़ करने से हमारे शरीर में जो एलर्जी होती है ना, वो नहीं होती है। और जब आपको पता है, जब हमारे शरीर में एलर्जी होती है तो हमें कितना दुख होता है, डॉक्टर हमें कितनी महंगी महंगी दवाइयाँ लिखते हैं। तो एलर्जी से बचने के लिए फ्रेंड्स ज़रूर खाएं ये अंजीर की सब्ज़ी, बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही स्वादिष्ट होती है। मैं किस तरह से बनाऊंगी इसको वो मैं शेयर करूंगी आपके साथ घर में। तो चलिए फ्रेंड्स, अब चलते हैं घर की तरफ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने चूल्हे में आग जला ली है और अब हम करेंगे सब्जी बनाने की तैयारी। ये अंजीर जो हमने लाए थे, इनको हमने धो करके अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और बस अब इनको हम पहले कुकर में दो से तीन, एक सॉरी, एक से दो सीटी लगाएंगे। और साथ में शाम का टाइम है तो हम पी रहे हैं चाय भी। तो सबसे पहले आइए फ्रेंड्स, आप भी हमारे साथ चाय पी लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने रख दिया है कुकर, इसमें मैं एक लीटर पानी डालूंगी।
और ये मैं इसमें डाल दूँगी अंजीर। और देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए इसमें मैंने डाल दिया है। और बस इसको मैं सबसे पहले एक से दो सीटी लगा लूँगी। और फिर आगे क्या करना है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ना कितनी हवा लगी है, बहुत तेज़। मेरी आग जो है तो इधर से उधर को हो रही है। बहुत धुआँ लगता है यहाँ पे जब हवा चलती है। और आइए फ्रेंड्स, आप भी हम सब पी लेते हैं चाय। और यहाँ पे ये देखिए, ये उठ गए हैं और हमारी गोदी में हैं, तो इनके लिए हमने किया है दूध गरम, तो इनके लिए देते हैं दूध। ये पियेंगे दूध और मैं पी लेती हूँ चाय। तब तक मेरा ये उबल जाएगा और फिर मैं आपसे मिलती हूँ बाद में।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कुकर में एक से दो सीटी लग गई है और अब मैं इसको उठा लूँगी और ठंडा होने के लिए साइड में रख दूँगी। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हमारे अंजीर थे वो अच्छी तरह से उबल चुके हैं और अब मैं इनको पानी से बिल्कुल अलग कर लूँगी।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अंजीर को पानी से बिल्कुल अलग कर दिया है और इनको मैंने पेस्ट के तौर पे मोटा मोटा दर्रा दर्रा सा बना लिया है। पानी बिल्कुल नहीं है इसमें, ये बिल्कुल मैंने हाथ से निचोड़ के साइड कर दिया है। आप चाहें तो सिलबट्टे पे भी कर सकते हो। और यहाँ पे मैं नॉर्मल मसाले कुकिंग के लिए यूज़ कर रही हूँ। बस सिंपल से मसाले हैं फ्रेंड्स, धनिया, जीरा और मेथी, मिर्ची। इसके सिवा मैं कभी कभार किचन किंग पाउडर यूज़ करती हूँ और कुछ भी नहीं, बस सिंपल से तरीके से मैं सब्ज़ी बनाती हूँ। और फ्रेंड्स, जितना सिंपल तरीके का भोजन हम खाते हैं ना, वो उतना ही हेल्दी होता है हमारे लिए, ये तो आप भी जानते हैं। तो बस फ्रेंड्स, मेरा तड़का हो रहा था तैयार और ये बिल्कुल से पक रहा था। और सब्ज़ी हमारी उसी पे डिपेंड करती है, सब्ज़ी का टेस्ट वैसा ही होता है जैसा कि हमारा तड़का पका हो। और मैंने डाल दी है इसमें हल्दी, इसे भी मैं अच्छी तरह से पका लूँगी। और साथ में मैंने डाल दिया है एक टमाटर। मेरी सब्ज़ी के हिसाब से इसमें एक टमाटर काफ़ी था। और साथ में मैं डाल दूँगी नमक टेस्ट के अनुसार। सब्ज़ी में नहीं मिलाऊँगी नमक, मैंने यहीं पे मिला दिया है। इससे मेरे टमाटर भी आसानी से गल जाएंगे और ये जल्दी से बन भी जाएंगे, एकदम से गल जाते हैं नमक के साथ ये फ्रेंड्स। तो देखिए
ये मेरे गल के तैयार हो चुके हैं। कुछ इस तरह से अब मैं इसमें अंजीर डाल दूँगी जो मैंने मोटी मोटी पीसी हुई थी। बस इसको मैं एक से दो मिनट तक ऐसे ही पहले हिलाती रहूँगी ताकि इसमें मेरा तड़का अच्छे से मिक्स हो जाए। और देखिए फ्रेंड्स, मैं इसको बना रही हूँ ग्रेवी वाला। आप चाहें तो इसकी सूखी सब्ज़ी भी खा सकते हैं। ये चावल और चपाती दोनों के साथ ही अच्छी लगती है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसका कलर निखर के आया है और इसको मैं एक से दो उबाली तक मतलब पाँच से सात मिनट तक उबाल लूँगी, पका लूँगी, जिससे कि अच्छे से पक जाएँ। और यहाँ पे मैंने लगा दिया ढक्कन। और देखिए मेरे पाँच से सात मिनट बाद ये उबल रही है और सब्ज़ी मेरी बिल्कुल तैयार हो गई है। आप भी फ्रेंड्स एक बार से बना के देखिएगा, ये जो प्राकृतिक सब्ज़ियाँ होती है, ये हमारे लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है हमारी सेहत के लिए। तो हमें अवश्य ही इन सब्जियों का प्रयोग करना चाहिए। अगर वीडियो आपको आई पसंद तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं आपसे मिलूँगी एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।